स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Geography with Rahman sir के यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करने जाएंगे भारत के भूगोल के संबंध में, जो भारत का मानचित्र आता है आपकी परीक्षा में, उससे संबंधित कुछ प्रश्नों के ऊपर। छोटे प्रश्न भी इसमें इंक्लूड आ जाएंगे और कुछ मानचित्र से संबंधित प्रश्न भी इसमें आ जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हिमालय पर्वत के बारे में हम चर्चा करेंगे। हिमालय पर्वत के बारे में कौन-कौन से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसमें नदियाँ भी दिखाई दे रही है आपको, वो सभी चीज़ें। तो सबसे पहले आपको पामीर के पठार के बारे में पूछा जा सकता है, पामीर का पठार कहाँ है। तो पामीर के पठार को आप भारत की खोपड़ी के ऊपर दर्शा सकते हैं। कुनलुन पर्वतमाला भी आप दर्शा सकते हैं। हिंदू कुश पर्वतमाला पाकिस्तान में चली जाएगी। सुलेमान पर्वतमाला ये पाकिस्तान में चली जाएगी। ये भारत के आउट साइड की चीज़ें हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आप काराकोरम पर्वत श्रृंखला की बात करेंगे तो यहाँ आ जाएगी। इसके बाद लद्दाख और जास्कर श्रेणी यहाँ है, और काराकोरम दर्रे की अगर बात करेंगे तो वो लद्दाख में इधर आ जाएगा, ठीक है। राकापोशी, नंगा पर्वत और जोजिला दर्रा, ये तीनों क्षेत्र जो है इधर आ जाएंगे। नंगा पर्वत इधर की तरफ है और नंदा देवी आपका जो है वो पूर्व की तरफ आएगा। अभी देखते हैं नंदा देवी को भी हम। इसके बाद देखिए सिंधु नदी की बात करते हैं तो सिंधु नदी यहाँ से निकलेगी। मैं आपको दूसरा कलर का पेन लेकर के बताऊँ, एक मिनट। सिंधु नदी जो है, सिंधु नदी का उद्गम देखिए, सिंधु नदी यहाँ से निकलेगी और इस तरीके से चल करके यहाँ इस तरीके से सिंधु नदी अरब सागर में जाकर गिर जाएगी। इसके बाद हम दूसरी नदी की बात करते हैं तो दूसरी नदी झेलम नदी है। झेलम नदी यहाँ से निकल करके यहाँ जा रही है। फिर इसके बाद जो है चिनाब नदी है, चिनाब नदी यहाँ से निकल करके यहाँ है। चिनाब के बाद रावी नदी है, रावी भी हिमाचल प्रदेश से निकल करके यहाँ है। फिर इसके बाद सतलज नदी है और सतलज नदी इस नदी में मिल जाएगी। इस तरीके से ये, अ, सिंधु नदी का तंत्र बनता है और इसी में एक छोटी सी नदी मिलती है व्यास नदी, जो इस तरीके से है। तो ये सिंधु नदी का तंत्र है जिससे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं, अ, कुछ और चीज़ें। कुछ और चीज़ों में देखिए आपको ये चार श्रेणियाँ दिखाई दे रही होगी। ये वाली एक श्रेणी है, ये वाली एक श्रेणी है और ये वाली एक श्रेणी है और ये वाली एक श्रेणी है। तो इसमें इन सभी श्रेणियों के भी नाम हैं। सबसे पहले ऊपर की ऊपर की जो श्रेणी है इसको ट्रांस हिमालय कहा जाता है, फिर इसको महान हिमालय श्रेणी कहा जाता है, फिर इसके बाद मध्य हिमालय या लघु हिमालय है, फिर इसके बाद ये शिवालिक हिमालय की श्रेणी है। चार श्रेणियाँ हैं, इनको भी आप याद कर लीजिएगा। मानसरोवर झील कहाँ है? मानसरोवर झील यहाँ स्थित है। कैलाश पर्वतमाला यहाँ है। इसके अलावा कुछ दर्रे हैं, वो दर्रों के नाम भी आप इसमें देख सकते हैं। कौन सा दर्रा कहाँ है, आपको सारी चीज़ें इसमें मिल जाएगी। देखिए मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ, इसमें सारी दर्रें आपको मिल जाएगी, श्रेणियों के नाम आपको मिल जाएंगे। एक बार इसको मैप को देख लीजिएगा, ठीक है। इस मैप को मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूँगा, सभी मैप को, बहुत सारे मैप है इसमें। नामचा बरुआ, यहाँ से आपके देखो सिंधु नदी आती है। सिंधु नदी का तंत्र भी मैं आपको बता दूँ, छोटा सा तंत्र है सिंधु नदी के बारे में भी। देखिए सिंधु नदी इस मानसरोवर झील के पास से निकलती है, इधर बहती हुई दिख रही है आपको, सांगपो नदी के नाम से कहते हैं इसको। ये नामचा बरुआ से भारत में प्रवेश करती है, ब्रह्मपुत्र इसको कहते हैं, और ये बंगाल की बांग्लादेश में चली जाती है। बांग्लादेश में जमुना के नाम से बहती हुई है, मेघना में मिल करके किस में गिर जाती है, बंगाल की खाड़ी में। इधर से आती है पद्मा नदी, यानी कि हमारी गंगा नदी। गंगा नदी यहाँ से निकलती है और इस तरीके से बहती हुई गंगा नदी किधर चली जाती है, बांग्लादेश में एंटर कर जाती है।
नीचे से, और इसी में से एक नदी निकलती है जिसको कहते हैं हुगली नदी की धारा निकलती है। यमुना इसके पीछे से मिलती है, चंबल इधर से, रावी सॉरी केन, बेतवा, टोंस नदी इधर सोन नदी मिलती है, गंडक नदी, घाघरा नदी, रामगंगा नदी, काली नदी, कोसी नदी इसकी सहायक नदियाँ इसके सारी मिलती है। इसके बाद अगले मैप पे हम चलते हैं, ये हिमालय पर्वत का मैप है। नेक्स्ट मैप की हम बात करते हैं। देखिए भारत में बहुत सारी चीज़ें हैं। ये आपको अरावली पर्वतमाला मिल जाएगी, यहाँ पे विंध्यन श्रेणी, यहाँ पे विंध्याचल पर्वत। ये प्रश्न ऐसे कैसे पूछे जाते हैं भाई, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी और कोई उद्देश्य नहीं इस वीडियो का। इसके बाद जो है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है और मैकाल और महादेव की पर्वत की पहाड़ियाँ हैं, वो सभी आपको मध्य प्रदेश में मिलेगी। उसके बाद ये ये तो आपने देख ही लिया पिछले वीडियो में ऊपर वाले में। इसके बाद देखिए आपको कुछ यहाँ पे पश्चिमी घाट मिलेगा, ये पश्चिमी घाट श्रेणी जिसको सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे पूर्वी घाट आपको कटा फटा मिलेगा, इसको आप पूर्वी घाट के नाम से जानते हैं, ठीक है। तटों की बात अगर करते हैं, तट की बात करते हैं अगर, तो तटों में ये वाला जो तट है इसको कोंकण तट कहते हैं, इस वाले तट को मालाबार तट कहते हैं, इस वाले तट को कोरोमंडल तट कहते हैं, इस वाले तट को उत्तरी सरकार तट या उत्कल तट के नाम से जाना जाता है, ये आप याद रखेंगे। कुछ पठार आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, अन्नामलाई, नल्लामलाई, नारकोंडम, झारखंडम, ये सारी पहाड़ियाँ यहाँ मिलेगी आपको, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे छोटा नागपुर का पठार आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मालवा का पठार दिखाई दे रहा है आपको, और यहाँ पे गारो खासी जयंतियाँ की पहाड़ियाँ दिखाई दे रही है आपको, ये भी आपको याद। दक्षिण भारत की यानी कि दक्षिण भारत की कुछ नदियाँ दिखाई दे रही है, उन नदियों को भी आप देख लीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे गोदावरी नदी आपको दिखाई दे रही है कि यहाँ नासिक से निकलती है त्र्यंबक पहाड़ियों से। फिर इसके बाद कृष्णा नदी आपको दिखाई दे रही है कि कर्नाटका से निकलती है, इधर से भीमा नदी इसमें मिलती है। कावेरी नदी भी कर्नाटका से निकलती है, थोड़ा सा केरल में जाकर के, तमिलनाडु में जाकर के ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तीन नदियाँ यहाँ पे मिलेगी आपको, बड़ी नदियाँ हैं तीनों। इसके अलावा महानदी आपको इधर मिलेगी, ओडिशा में जाकर के ख़त्म होती है। नर्मदा, ताप्ती और माही तीनों नदियाँ खंबात की खाड़ी के आसपास गिरती है, ये भी आपको मिलेगी, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं आगे कुछ और चीज़ों को। भारत की अगर लंबाई दक्षिण से उत्तर की बात करते हैं तो ये है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। यहाँ पूरब से पश्चिम की बात करते हैं तो उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। और मानक समय देशांतर रेखा भी इसमें दर्शाई गई है, साढ़े बयासी डिग्री है। और ये कर्क रेखा है जो भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, ये भारत के पाँच राज्यों से गुजरती है, ठीक है। आगे देखते हैं कौन कौन से आठ राज्य है वो भी आप देख लीजिए। सबसे पहले गुजरात से गुजरेगी, फिर उसके बाद राजस्थान से गुजरेगी, मैं लिख देता हूँ जी, फिर आर, गुजरात, राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश से गुजरेगी। मध्य प्रदेश के जाने के बाद ये आपके आगे चलेगी, छत्तीसगढ़ में गुजरेगी। छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ में जाने के बाद ये आपके इधर इधर जाएगी, झारखंड में जाएगी। झारखंड में जाने के बाद ये पश्चिम बंगाल में जाएगी, वेस्ट बंगाल। फिर उसके बाद यहाँ पे आपके त्रिपुरा में जाएगी और त्रिपुरा में जाने के बाद मिजोरम में जाएगी। इस तरीके से ये आठ राज्यों में भारत के गुजरती है। और ये जो रेखा है भारत की महान, जो इसको समय रेखा कहते हैं, मानक समय रेखा कहते हैं, I S T जिसको कहते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जिसके बारे में कहा जाता है, ये आपके सबसे पहले यूपी में है, यूपी के बाद ये एमपी में है, एमपी के बाद फिर ये छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ ऐसा राज्य है जहाँ ये दोनों रेखाएं आपस में एक दूसरे को काटती है, ठीक है। फिर ओडिशा है, फिर आंध्र प्रदेश है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब पड़ोसी देशों को देख लेते हैं भारत के। सबसे पहले यहाँ पे पाकिस्तान है, इधर अफगानिस्तान है, और अफगानिस्तान के इधर की तरफ ये पूरा का पूरा चीन है। चीन के बाद यहाँ नेपाल मिलेगा, यहाँ भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है और लंका है। ये भारत के सभी पड़ोसी देश है। और भारत का एक छोटा सा पड़ोसी देश यहाँ भी मालदीव, इधर भी है इंडोनेशिया, ठीक है। ये सब भारत के पड़ोसी देश है। अब भारत के राज्यों की हम बात करते हैं तो राज्यों की बात कर लीजिए, कौन सा राज्य कहाँ है। अब वैसे तो आपको पता होगा, ये थोड़ा सा पुराना नक्शा है। इस नक्शे में हमको जम्मू कश्मीर राज्य को हटा देना है। जम्मू कश्मीर की जगह दो केंद्र शासित प्रदेश बने हैं, इसको लद्दाख कहते हैं, इसको कश्मीर कहते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, ये केंद्र शासित प्रदेश, तीन केंद्र शासित प्रदेश ऊपर हो गए, ठीक है। इस हरियाणा में ही एक और केंद्र शासित प्रदेश है चंडीगढ़ और उत्तराखंड, यानी कि चार केंद्र शासित प्रदेश तो आपको इस क्षेत्र में दिखाई देंगे, ठीक है। चार के बाद आपको दमन दीव और पांडिचेरी, सॉरी दमन दीव, दादर नगर हवेली, ये दोनों एक कर दिया गया है, पाँच हो गए। इसके बाद पांडुचेरी, पांडुचेरी यहाँ है, ये दोनों एक ही है, ये आपको छठा केंद्र शासित प्रदेश है। लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये भारत के आठ केंद्र शासित प्रदेश है वर्तमान समय में, ठीक है। ये आठ केंद्र शासित प्रदेश है। इसके अलावा अट्ठाईस राज्यों की स्थिति आप सभी को पता है। राजस्थान, गुजरात, यूपी, एमपी, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, इसके अलावा सेवन सिस्टर्स इधर मिल जाएगी आपको, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है लोगों को, इसको मैं एक बार जूम करके आपको बता दूँ कौन सा राज्य किधर है, इसको आप देख लीजिए एक बार, ताकि किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन ना रहे। सभी राज्यों की स्थिति आप देख लीजिए। देखिए इनमें सबसे बड़ा जो है वो आपको अरुणाचल प्रदेश मिलेगा। अरुणाचल प्रदेश के बाद दूसरा सबसे बड़ा जो राज्य है वो आपको मिलेगा आसाम। ये अरुणाचल प्रदेश है ऊपर ही ऊपर। अरुणाचल प्रदेश के बाद ये असम दिख रहा है आपको। असम के और अरुणाचल प्रदेश के पास में ही नागालैंड है। नागालैंड के नीचे मणिपुर है, मणिपुर के नीचे मिजोरम है, मिजोरम के पीछे त्रिपुरा है। त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जो तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, सिर्फ एक ही तरफ से भारत से, और बांग्लादेश के कंधे पर बैठा हुआ है मेघालय। तो इस तरीके से ये सात राज्य हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा। अब देखिए ये वाला सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आपका, मैंने आपको बता दिए, सिंधु नदी तंत्र बना बताया है मैंने आपको, और क्या नाम से आपको अभी बताया मैंने गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। इसके बाद देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बांध हैं जो यहाँ पर बने हुए हैं, बांधों के बारे में बात करते हैं। ये प्रश्न आ गया है, मैंने पढ़ाया भी हुआ है बीए फाइनल ईयर के Indian geography में, जब मैं बाराकर नदी आपको पढ़ा रहा था, बाराकर नदी जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो वह दामोदर नदी, उसकी सहायक नदियाँ तिलैया, मैथान, कोनार, पंचायत, ये चारों बांध जो है बने हुए हैं कौन सी नदी पे? दामोदर नदी के ऊपर, ठीक है।
फिर इसके बाद रिहंद बांध सोन नदी के ऊपर बना हुआ है यहाँ पर। हीराकुंड बांध ओडिशा में बना हुआ है महानदी के ऊपर, ये आपको इंपॉर्टेंट तरीके से याद करने। नागार्जुन सागर ये कृष्णा नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। फिर इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बांध, मेटूर बांध कावेरी नदी के ऊपर यहाँ पर। फिर इसके बाद राणा प्रताप, गांधी सागर, कोटा बैराज, चार बांध है वैसे, गांधी गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, कोटा बैराज और जवाहर सागर बांध, ये चार बांध चंबल नदी के ऊपर है। गंगा नदी पर नर, सॉरी नरोरा बांध गंगा नदी के ऊपर यहाँ पर बनाया गया है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर बनाया गया है यहाँ पर। ये भी आप कोयना नदी पर जो है, सॉरी कोयना बांध कृष्णा नदी के उद्गम स्थल के पास में ही बनाया गया है। और प्रवारा बांध यहाँ पर गोदावरी पर बनाया है। सरदार सरोवर नर्मदा पर बनाया गया है। ये आपको याद रखने हैं, ये भी बता दिया, ये भी बता दिया। तो ये प्रमुख बांध है भारत के जो कौन कौन सी नदियों पर बनाए गए हैं। ये पेरियार बांध है, ये पेरियार नदी पर बनाया गया है, ठीक है। तो ये बांधों की स्थिति आपको याद रखनी है, भारत के प्रमुख बांध है। इसके बाद हम देखते हैं, हाँ यहाँ से प्रश्न बनता है भाई एक, यहाँ से प्रश्न बनता है, इंपॉर्टेंट है ये वाला, यहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न बनते हैं, सबसे ज़्यादा गलत भी होते हैं, ठीक है। तो ये भारत की प्रमुख खदानें हैं, मुख्य रूप से भारत के चार पांच क्षेत्र है ये जहाँ पर भारत की प्रमुख खानें पाई जाती है। लौह अयस्क क्षेत्र, लौह अयस्क की खानें, लौह निर्यातक पत्तन, मैंगनीज, बॉक्साइट और अभ्रक, इनके दे रखे हैं ये। लेकिन आपको लौह अयस्क की खानें याद रखनी है आपको। ओडिशा में देखिए मयूरभंज, केंदुझर और गोवा, ये आपको ओडिशा में मिलेगी। सुंदरगढ़, बिलासपुर छत्तीसगढ़ में आपको मिलेगी। दुर्ग छत्तीसगढ़ में मिलेगी। बेलाडीला ये भारत की सबसे बड़ी लौह औद्योगिक लौह इस्पात उद्योग है, बेलाडीला लौह अयस्क की खान है सबसे बड़ा। चंद्रपुर ये आपको महाराष्ट्र में मिलेगी। और भंडारा, मैकाल ये सब आपको मध्य प्रदेश के आसपास मिलेगी। भंडारा आपको महाराष्ट्र में मिलेगी, मैकाल आपको मध्य प्रदेश में मिलेगी। इसके अलावा चित्रदुर्ग, कुद्रेमुख, बल्लारी, शिमोगा, नेल्लोर, नेल्लोर को छोड़ करके बाकी सभी चिकमंगलूर ये आपको कर्नाटका में मिलेगी। रत्नागिरी ओडिशा ये महाराष्ट्र में, और मारमा गोवा ये आपको गोवा में मिलेगी। ये भारत के प्रमुख लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र है। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको, इंपॉर्टेंट है इसलिए। गोवा, केंदुझार, मयूरभंज ये सभी आपको मिलेंगे ओडिशा में। फिर इसके बाद आप चलेंगे दुर्गापुर, बेलाडीला, बिलासपुर ये छत्तीसगढ़ में मिलेंगे आपको। चंद्रपुर, रत्नागिरी ये दोनों आपको महाराष्ट्र में मिलने वाले हैं। और इसके अलावा मरमा गोवा गोवा में है। कुद्रेमुख, शिमोगा, चित्रदुर्ग, बेल्लारी, तुम तुमकुर, चिकमंगलूर ये सभी आपको कर्नाटका में मिलेगा। नेल्लोर, वेल्लोर, आदिलाबाद ये सभी आपको आंध्र प्रदेश में मिलेगा, ठीक है। इसके बाद ये है भारत के प्रमुख परंपरागत ऊर्जा स्रोत। परंपरागत ऊर्जा स्रोत में कुछ तेल क्षेत्र है, कुछ कोयला क्षेत्र है, और कोयले की खानें हैं, ठीक है। तो इनको भी हम देख लेते हैं हल्का सा। तो कोयला क्षेत्र तो भारत के ये है, छोटा नागपुर का पठार वाला क्षेत्र और छत्तीसगढ़ के आसपास वाला क्षेत्र। यहाँ पे आपको कोयला मिलेगा सिंगरौली, कोरबा, बोकारो, झरिया, तलचर, सिंगरेनी, ये भारत के प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र है, ठीक है। इसके अलावा ये जो लाइन दिखाई दे रही है आपको, ये लाइन भारत की तेल लाइन है, ठीक है, तेल लाइन है, जिसमें कलोल, वडोदरा, झाबुआ, अंकलेश्वर, हजीरा, ये सभी जो है भारत के तेल शोधनशालाएँ हैं। और बसीन और मुंबई हाई तेल क्षेत्र है। इधर आपको सोनीपत में मिलेगा आपको दिल्ली, गुड़गांव, शाहिदाबाद, साहिबाबाद, बबराला, आंवला, शाहजहाँपुर, जगदीशपुर, ये सभी आपको कोयले वाले ये तेल क्षेत्र मिलेंगे। यहाँ पे आपको माकुम, डिगबोई, नाहरकटिया या ओडिशा में, ये सॉरी आसाम में मिलेंगे आपको, ठीक है। यहाँ से भी भारत में प्रश्न बनता है एक भारत का, ये इंपॉर्टेंट है, ये तापीय विद्युत केंद्र है भारत के, और आणविक विद्युत केंद्र। आणविक विद्युत केंद्र याद रखना आप, भारत में राजस्थान में रावत भाटा है, यूपी में नरोरा है, और काकरापारा आपको गुजरात में मिलेगा, तारापुर महाराष्ट्र में, केगा कर्नाटक में है, कलपक्कम आपको तमिलनाडु में मिलेगा। ये भारत के प्रमुख छः जो है आणविक ऊर्जा संयंत्र है। तापीय ऊर्जा संयंत्र बहुत सारे हैं, ज़्यादा कुछ इसमें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, देख लेना इस इस नक्शे को देख लेना, तापीय को आप ज़्यादा महत्व नहीं दे नहीं देंगे यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद भारत के वस्त्र उद्योग, ये भी इम्पोर्टेंट है। इनमें देखिए आप, श्रीनगर है, ऊपर से अमृतसर, लुधियाना, पानीपत, गुड़गांव, बीकानेर, जयपुर, आगरा, शाहजहाँपुर, कानपुर तो आपको पता ही है किसको क्या कहते हैं, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर है, और भारत का मैनचेस्टर, भारत का बोस्टन अहमदाबाद है, ये सभी आपको पता होंगे, ये तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सूती वस्त्र उद्योग के बारे में आप जब पढ़ेंगे तब आपको पता चल जाएगा। ये है भारत की लौह इस्पात संयंत्र, इसको भी आप याद रखिएगा। बोकारो, जमशेदपुर, बर्नपुर, दुर्गापुर, राउरकेला, भिलाई, ये सभी किस किस के सहयोग से बनाए गए हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। राज दुबे, ये मैंने एक ट्रिक बनाई थी, राज दुबे वो भी रूस गए, राज दुबे वो भी रूस गए, ठीक है। तो रा से राउरकेला जर्मनी के सहयोग से, दू से दुर्गापुर ब्रिटेन के सहयोग से, बो से बोकारो और भिलाई, ये दोनों रूस के सहयोग से बनाए गए, ये याद रखिएगा आप, ठीक है। विजयनगर, भद्रावती, सेलम, विशाखापत्तनम ये अन्य हैं। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी वाले क्षेत्र ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन इनको हल्का फुल्का याद करके जाएगा। श्रीनगर, मोहाली, नोएडा, जयपुर, गांधीनगर, इंदौर, मुंबई, पुणे, हैदराबाद, बेंगलुरु, मैसूर, तिरुवनंतपुरम, भुवनेश्वर, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम और विशाखापत्तनम, कोलकाता और गुवाहाटी, ये है वो वहाँ से प्रश्न आता है। ये आ गया हवाई अड्डे वाला, यहाँ से प्रश्न आता है, यहाँ देख लीजिएगा आप, यहाँ से प्रश्न बनता है। तो देखिए अमृतसर, राजा झांसी, राजा सांसी, राजा सांसी हवाई अड्डा अमृतसर में है। फिर उसके बाद इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये तो पता ही आपको दिल्ली में होगा। <clears throat> छत्रपति टर्मिनल जवाहरलाल नेहरू हाँ, छत्रपति हवाई अड्डा ये तो है मुंबई में, और जवाहरलाल नेहरू पत्तन ये भी मुंबई में है, ठीक है। और मरमागांव पत्तन ये आपको पता ही गोवा में है। न्यू मंगलोर पत्तन ये भी गोवा में है। कांडला पत्तन ये गुजरात में आपको पता ही है अच्छे से। हैदराबाद का क्या है, राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसका नाम। तिरुवनंतपुरम कोच्चि में ये जो भी, ये भी आपको पता होगा। पारादीप विशाखापत्तनम, चेन्नई ये हवाई अड्डा है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का हवाई अड्डा कोलकाता में है। ये सभी आपको याद रखना है।